हेलो बच्चों, कैसे हो आप? बच्चों, मैं हूँ आपकी अध्यापिका नवनीता। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे चार अक्षर का जोड़। तो शुरू करते हैं। यह कौन सा अक्षर है? थ थ, र, म, स। थ, र, म, स। क्या बन गया ये? थर्मस। थर्मस। यह देखिए थर्मस का चित्र। थ, र, म, स। थर्मस। अगला पढ़ते हैं हम। प, च, प, न। पच पच, पन, पचपन। पाँच और पाँच, पचपन पचपन। अगला शब्द पढ़ते हैं। ब, र, ग, द. बरगद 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 बरगद। यह देखिए बरगद का चित्र। अगला शब्द पढ़ते हैं। ख, ट, म, ल। ख, ट, म, ल। खटमल खटमल खटमल। यह देखिए खटमल का चित्र। यह है खटमल का चित्र। अगला शब्द पढ़ते हैं। अ, ज, ग, र। अजगर। अ, ज, ग, र। अजगर। यह देखिए अजगर का चित्र। अजगर को हम इंग्लिश में पाइथन बोलते हैं। पाइथन पाइथन। अगला शब्द पढ़ते हैं हम। अ अ, च, क, न। अच, कन अचकन। यह देखिए अचकन का चित्र। अगला शब्द पढ़ते हैं। श, र, ब, त। श, र, ब, त। शरबत शरबत। यह देखिए शरबत का चित्र। शरबत हम समर्स में पीते हैं ना बच्चों, रसना, रूह अफ़ज़ा मम्मा बनाती है ना। हम्म अगला शब्द पढ़ते हैं। श, ल, ग, म।
शलगम, श ल ग म, शलगम। यह देखिए शलगम का चित्र। शलगम बच्चों नीचे कौन से कलर का होता है? पर्पल। और ऊपर से कौन से कलर का होता है? ऊपर से कौन से कलर का होता है? वाइट कलर का। और शलगम को हम इंग्लिश में बोलते हैं टर्निप, टर्निप। बच्चों आप इसी तरह से यह कार्य अपनी नोटबुक में करेंगे। सबसे पहले आप लिखेंगे डेट, फिर लिखेंगे हेडिंग और इन सारे शब्दों को आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे। इसी तरह से आप सुंदर सुंदर पिक्चर्स अपनी नोटबुक में मम्मा की हेल्प से बनाएंगे और उसमें कलर भी करेंगे। धन्यवाद।